आज हम बनाएंगे shimla mirch की शाही रेसिपी। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही यमी टेस्टी बनाएंगे। आप ढाबा, रेस्टोरेंट, होटल की भी सब्जी खाना भूल जाएंगे, इस तरीके से बनाएंगे, बिल्कुल कढ़ाई पनीर की तरह। तो चलिए गाइस, देरी किस बात की, वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. So guys, यहाँ पे मैंने तीन आलू ले लिए हैं, तीन shimla mirch ले लिए, चार प्याज और दो टमाटर लिए। तो चलिए अब करते हैं इनकी कटिंग। सो गाइज़, पहले मैंने ये आलू छील लिए थे, अच्छे से वॉश कर लिए थे और इनकी हम करते हैं कटिंग। तो कटिंग हमें करनी है क्यूब साइज़ में, जैसे पनीर होता है ना, उस तरीके से हमें कट कर लेना है। तो ये देखिए गाइज़, मैं कट करके आपको दिखा भी रही हूँ, इस तरीके से आपको कट कर लेना है। तो देखिए गाइज़, धीरे धीरे मैंने करके सारे आलू अच्छे से कट कर लिए हैं, सारे आलू हमारे कट हो चुके हैं। तो चलिए अब हम करेंगे shimla mirch की तैयारी। तो इसको हम करते हैं साइड में और ले लेंगे shimla mirch, और shimla mirch को बीच में से पार्ट कर लिया था। अब हम इसकी shimla mirch की करते हैं कटिंग। तो ये देखिए गाइस, इस तरीके से हमें कट कर लेना है, जैसे मैं काट रही हूँ ना, इस तरीके से आपको कट कर लेना है shimla mirch. तो चलिए मैं इसको भी सारी shimla mirch को अच्छे से काट लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमारी shimla mirch भी बहुत ही अच्छे से कट चुकी है। सो गाइज़, यहाँ पे दो प्याज मैंने इस तरीके से कट कर ली थी, आप देख सकते हैं, जैसे कढ़ाई पनीर में हम डालते हैं ना, उस तरीके से मैंने यहाँ पे ये कट कर ली है। और गाइज़, अब हमने दो प्याज जो बची हुई थी, अब वो हम करेंगे ग्रेवी के लिए तैयारी। तो चलिए अब मैं इसको करती हूँ साइड में। अब यहाँ पे मैंने ये मशीन ले लिया है, इसमें हम करेंगे, कसेंगे अपना मसाला। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज रफली कट कर ली थी और आठ दस के लिए लहसुन की और आधा इंची अदरक ले लिया है। चलिए तो इसका हम अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए मैं पहले इसमें अच्छे से कस लेती हूँ। सो गाइज़, ये देखिए हमारे प्याज, लहसुन, अदरक अच्छे से इसमें मैंने कस लिया था, बहुत ही अच्छे से ये बन चुका है, एकदम ग्रेवी के लिए तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे हमने दो टमाटर रफली कट कर लिए थे, तो इसको भी हम अच्छे से कस लेंगे मशीन में। सो गाइज़, ये देखिए प्याज टमाटर हमारे ग्रेवी के लिए तैयार हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब करते हैं इसको साइड में। अब हम करेंगे अपने मसाले की तैयारी। सो गाइज़, अब हमने एक कटोरी ले लिया है, इसमें दो बड़े चम्मच हमने दही के ले लिए हैं। अब यहाँ पे हम डाल देंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल के इसमें पानी डाल के अच्छा सा इसका पेस्ट बना लेंगे। तो चम्मच से अच्छे से घुमाते हुए मैं इसका अच्छे से पेस्ट बना लेती हूँ। तो ये देखिए गाइस, हमारा पेस्ट अच्छे से तैयार हो चुका है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो मसाला हमारा तैयार हो चुका है और सारी चीज़ें हमारी तैयार हो चुकी हैं। तो देरी किस बात की, चलते हैं अब अपनी गैस की तरफ। सो गाइस, गैस पे कढ़ाई रख दी थी और यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाल के इसको पहले से अच्छे से पका लिया था। तो चलिए गाइस, देरी नहीं करके इसमें हम अच्छे से अपने आलू फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आलू डाल दूंगी। तो ये देखिए गाइस, गर्मा गर्म तेल में हम आलू छोड़ देते हैं और इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो बहुत ही यमी टेस्टी हमारी इससे सब्जी बनेगी। तो चलिए एकदम से इसको हम फ्राई कर लेंगे, एकदम से गोल्डन कलर आ जाएगा तो इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस, आप देख सकते हैं कलर अभी इसमें ज़्यादा अच्छा सा नहीं आया, तो थोड़ा और फ्राई कर लेंगे। तो गाइज़ ये देखिए, तो हमारा अच्छे से कलर आ चुका है, बिल्कुल पनीर की फॉर्म में आ चुका है। तो चलिए इसको हम तोड़ के देखते हैं। तो ये देखिए गाइस, बहुत ही अच्छे से हमारा आलू गल चुका है। तो इसको सारा हम आलू को निकाल लेंगे एक बर्तन में। तो चलिए मैं इसको सारा निकाल देती हूँ, आप देख सकते हैं।
आलू फ्राई के बाद अब यहाँ पे हम shimla mirch फ्राई कर लेंगे। तो सारी shimla mirch मैं इसमें डाल दूँगी और उसको अच्छे से फ्राई करेंगे और हमें इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो ये देखिए और हमें जो फ्लेम है ना लो पे ही रखनी है, हाई पे नहीं रखनी है बिल्कुल भी। तो लो फ्लेम पे हम अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमें इतना ही फ्राई करना है। तो चलिए मैं इसको भी अच्छे से निकालूंगी। हमारी shimla mirch बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो चलिए मैं इसको निकाल लेती हूँ। ये देखिए गाइस, तो इसका तेल निचोड़ते हुए अच्छे से निकाल लेंगे ताकि इसमें तेल ना बचे। अब हम कर लेंगे इसमें अपनी प्याज फ्राई। जो हमने प्याज कट कर रखी थी ना, तो उसको भी अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। और इसका भी कलर हम ज़्यादा नहीं रखेंगे, जैसे हमने shimla mirch फ्राई करी थी उसी तरीके से हमें प्याज भी अच्छे से फ्राई कर लेनी है। तो ये देखिए गाइस, बहुत ही अच्छे से इसका कलर आने लगा है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसका कलर आ गया। तो चलिए अब इसको भी हम निकाल लेते हैं और इस तरीके से निकालेंगे गाइस, इसमें बिल्कुल भी ऑयल ना रहे। तो ये देखिए गाइस, तो हमारी ये भी अच्छे से प्याज फ्राई हो चुकी है। अब हमने इसमें से थोड़ा सा तेल निकाल लिया था क्योंकि तेल ज़्यादा था सब्जी के हिसाब से। तो यहाँ पे हींग डाल दिया है और एक चम्मच डाल देंगे हम जीरा। जीरा डालने के बाद दोनों चीज़ को अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे, अच्छे से भून लेंगे इसको। जीरा अच्छे से भुन चुका है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे प्याज, लहसुन और अदरक का पेस्ट और इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस, बहुत ही अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे। और ये मत सोचना इसमें ऑयल कम है, क्योंकि गाइस हमने जो सब्जी फ्राई करी है ना अपनी प्याज और आलू और shimla mirch करी है ना, उसमें भी ऑयल ज़्यादा है, तो इसलिए बहुत ही अच्छे से हमारी सब्जी बनेगी। और इसको पहले अच्छे से फ्राई होने देंगे। सो गाइस ये देखिए प्याज, लहसुन, अदरक बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। तो चलिए गाइस अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। और टमाटर डालने के बाद इसको अच्छे से हम स्पैचुला से चलाते हुए मिक्स करके इसको अच्छे से हम भून लेंगे। तो ये देखिए इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं और इसको हम दो मिनट के लिए अच्छे से इसको भूनने देते हैं। दो मिनट हो गए गाइस, हमारा टमाटर बहुत ही अच्छे से भुन चुका है और तेल भी छोड़ दिया। तो यहाँ पे हम डाल देंगे जो हमने दही में अपने मसाले तैयार कर रहे थे ना, बेसिक मसाले, तो वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। इसको अच्छे से हम चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे इसमें। ये देखिए गाइस, और मिक्स करने के बाद इसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे इसको, जब तक ये तेल ना छोड़ दे मसाला तब तक हम इसको भुनने देंगे। ये देखिए गाइस, मसाले ने तेल बहुत ही अच्छे से छोड़ दिया। कलर देखिए गाइस, अब मसाले का कलर कितना प्यारा आ चुका है। तो चलिए अब देरी किस बात की, यहाँ पे एक हरी मिर्ची ले लेंगे और डाल के इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे, इससे टेस्ट बढ़ जाता है। तो चलिए इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेते हैं। तो गाइज़ हमारा मसाला एकदम से तैयार हो चुका है। तो जो हमने सब्जी फ्राई करी है वो इसमें हम डाल देंगे। तो आलू आप देख सकते हैं बिल्कुल पनीर की तरह लग रहा है। तो ये हमारी कढ़ाई की पनीर की जैसे सब्जी तैयार हो चुकी है, जैसे कढ़ाई की पनीर बनाते हैं ना उस तरीके से हमने बनाई है। तो बहुत ही अच्छे से बनी है हमारी सब्जी। तो कढ़ाई की पनीर की सब्जी भी इसके आगे फेल है गाइज, ढाबा रेस्टोरेंट सब फेल है इसके आगे। अगर आपको इस तरीके से खाने तो आप खा सकते हैं, बट अगर आपको रसीली खानी है ना थोड़ी पानी वाली तरी वाली, तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल के और इसको अच्छे से थोड़ा सा खदका लगा लेंगे। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे अच्छे से पानी डाल दिया, इसको हम दो मिनट के लिए अच्छे से खदका लगा लेते हैं।
सो गाइज़ ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं, खद के अच्छे से लग चुके हैं। तो चलिए अब हम इसमें डाल देंगे खुशबू के लिए और सुंदरता बढ़ाने के लिए हरा धनिया। जी हाँ दोस्तों, हरा धनिया से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इसमें जो सुंदरता बढ़ जाती है। तो चलिए इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो हमारी सब्जी एकदम से तैयार हो चुकी है, एकदम शाही shimla mirch. तो गाइज़ ये सब्जी आप कढ़ाई पनीर की तरह हमने बनाई है। तो ये ढाबा रेस्टोरेंट सब फेल है, इसके आगे आप इस तरीके से बना सकते हैं। घर आए मेहमान आ जाए ना तो कुछ समझ में ना आए तो आप इस तरीके से बना के उनको खिला सकते हैं। बिल्कुल शाही की तरह है, जैसे कढ़ाई पनीर नहीं होता उस तरीके से। तो चलिए अब हमारी सब्जी तैयार हो चुकी है, गैस को हम ऑफ कर देते हैं। अब करते हैं इसकी प्लेटिंग। सो गाइज ये देखिए गर्मा गर्म हमारी शाही shimla mirch ki recipe एकदम से बनके तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे हमने हरे धनिया की पत्तियों से अच्छे से गार्निश कर दिया है। देखने में कितनी खूबसूरत लग रही है, उतनी ही हमारी खाने में बहुत टेस्टी, बहुत ही यमी लग रही है। तो चलिए गाइज आप अभी मैं आपको आपको पास से दिखा देती हूँ। तो देखिए गाइज कितनी अच्छी लग रही है ना, बहुत ही यमी लग रही है। तो गाइज़ जितना देखने में सुंदर है ना तो खाने में भी उससे ज़्यादा टेस्टी थी। तो गाइज़ जब भी आपके घर में ना बिना फ़ोन करे आपके घर में मेहमान आ जाए ना तो आप उनको घर में कुछ समझ में नहीं आता क्या बनाएं, और गाइज़ घर में पनीर वगैरह कुछ नहीं होता, तो आप इस तरीके से ये शाही shimla mirch ki sabji बना के खिला सकते हैं। बिल्कुल कढ़ाई पनीर की तरह होटल रेस्टोरेंट ढाबा सब फेल है इसके आगे, इस तरीके से आप बना के खिला सकते हैं। सो गाइज़ आज की हमारी आपको शाही shimla mirch ki recipe आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर बनता है। भर भर के लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और गाइज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बना सके, खा सके, अपने गेस्ट को भी अच्छे से खिला के इंजॉय कर सके। तो गाइज़ फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से thank you so much guys. ऐसी सपोर्ट बनाए रखें और ढेर सारा प्यार दें। और मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.